तो आज का जो हमारा टॉपिक है आज के सेशन में जो हम सीखेंगे वह है केंडल स्टिक एंड पैटर्ल्स सई तो केंडल्स क्या होती है और इनसे हमें क्या हिल्प होती है केंडल्स से हमें ये हेल्प होती है के हमें मार्किट के ओन और क्लोज टाइम करता पता चलता है बुलिश चल रहं है तो इसमें इस कोर्स में मैंने बुलिश कैंडल्स और बेरिश कैंडल्स और उनके नाम और सारी चीज़े जो है आपके लिए रकी है तो चलते जो है इन्में इंपॉर्टन क्या क्या चीज़े होती है देखें यह है से प्राइस ओपीन हुई hé थिक है यह प्राइस जो है नीचे आई यहां पर क्लोज हो गए तो यह प्राइस ओपीन हुई और यह close हुई यह बीच वाला हिस्सा जो है इसको कहते हैं body ठीक है और यह high यहने के यहां से यह candle start हुई सभी है यहां तक market उपर आई ठीक है start open उपर आई यह high rate था ठीक है फिर लेकिन sellers को नीचे लेगे फिर यह बिल्कुल low पर आगे लेकिन फिर वापस उपर के नीचे बायर है उन्होंने भी इसको push किया है तो close यहां पर हुई लेकिन यह downtrend पर है अच्छा यह high price यह low और यह weak shadow और यह भी हमें यह दू चीजों को समझने इनको विक कहते हैं और जो बीच में है इसको body कहते हैं अगर red है तो इसकी price यह open है और यह close है ठीक है अब green candle की तरफ आते हैं जो हमें sign देता है कि market जो है उपर की तरफ जा रही है same लेकिन इसमें difference थोड़ा और है इसमें market जो है यहां से price open होगी ठीक है जब भी green candle बनेगा वह इसके उपर जाएगा ठीक है और अगर रेड़ बनेगा तो वह नीचे की तरफ आएगा यहां से market उपर की तरफ नहीं जाएगी यहां से फिर अगर रेड़ बनता है तो market नीचे आएगी तो इसमें यह इसको विक कहते हैं और यह open price है और यह close हो जाती है जो next candle हो यहां से start होगी तो या तो ग्रीन होगी और या फिर अगर रेड़ होगी तो डाउन की तरफ जाएगी ठीक है तो और इनके color red candle जो है मतलब market जो है निचे जादी है ज्यादा एक्टिव है और अगर green है तो market में बायर जो है वो ज्यादा एक्ट अच्छा bullish candlestick bullish candlesticks यह bullish candlesticks के patterns है कि bullish candles क्या होती है ठीक है यह green colors के होते हैं ठीक है और यह सारी types हैं ठीक है और इनके इनको हमने follow करना होता है most bullish reversal patterns required bullish confirmation in other words they must be followed by an upside price move which can come as a long hollow candlesticks or a gap up and be accompanied by high trading volume this confirmation should be observed within three days of the pattern ठीक है क्योंकि वन्डे के chart के साथ से जितने भी ट्रेडर्डर्श हैं वह वन्डे के चार्ट के साथ से candles को देखते हैं और यहनिके उनको एक दीन का पता चल जाता है कि जो langsFrank कि तो मुझे पता चल जाएगा कि कल मार्किट ओपन किस टाइम परूव तो मैं देखूंगा कि यहां से ओपन हुई टी तो इस तरिकर से हमें जो है किस टाइब ओपीनिंग प्राइस क्या थी और प्रैस क्लोजिंग प्राइस क्या थी तीक है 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 केंड prophe Cruise की टाइपश जो है यह हैमर नाम इस कैनडल को ŏंप टिक है यह कटेर जो हैं मर एक लाती है जब भी आपको सब्सक्व मिलती है सब्सके असा मतलब यह कि मार्किट जो है अब चेंज करने वाली है उपर की तरफ इनके जाने वाली है क्यों कुछ दिखें यहां से सेलर्स ने पुश किया देखिए यहां यहां से बायर एक्टिव हुए बायर वापिस इस केंडल को उपर लेकर गए और एक स्ट्रॉंग बुलिश केंडल बन गई और इसको कहते हैं हैमर और यहां से अब मार्किट का ट्रेंट जो है वह उपर की तरफ जाने वाला है ठीक है जब विवनार में ऐसी केंडल आपको मिलेगी उसका यही मतलब होगा आपने देखना यह है कि यह कैंडल जब बने यह सपोर्ट लेवल पर हो जब यह सपोर्ट हैमर अगर यह हमें सपोर्ट पर जाताएं अगर यह हमें सपोर्ट पर मिलता है जो यह को इनने के मार्किट को नीचे की तरफ भी ला सकता है तो अगर यह support पर मिलता है तो इसका मतलब यह है कि यहां से market जो है उपर की तरफ जाने वाली है इसको कहते है inverse hammer ठीक है अब bullish engulfing यह क्या होती है bullish engulfing देखें market का जो trend था त्री red candles है market का trend डाउन की तरफ था उसके बाद bullish engulfing क्या होती है कि जो candle बनती है green वाली ठीक है वो पूरी red को cover कर लेती देखें कि red जो है इसके यहां तक आ रही है ठीक है इस level तक red आ रही है लेकिन green जो है उपर तक गई इसके विक छोटा है ठीक है और body जो है red से बढ़ी है और उसके बाद यहां की confirmation होती है कि यहां से market जो है uptrend पर जान सकते हैं कि यह bearish candle है ठीक है यह bearish candle बनी मार्किट में और उसके बाद जो है यह candle बन जाती है बुलिश candle ठीक है अब यह नहीं के हमारे साब से 50% जो हम इसको जो गैप है ठीक है क्लोज अब आफ दा 50% लेवल आफ दा पीर सीडिंग बीरिश कैंडल गैप डाउन ओपिन बि लेकिन बायर ने इसी candle को वापिस उपर की तरफ लेकर गए और यहां तक वापिस आगे ने कि इसका 50% जो एरिया है वो इस ग्रीन कैंडल ने कवर कर लिया मतलब कि इसके बाद जो है उपर की तरफ जाने वाला है क्योंकि बायर जो है मार्किट में एक्टिव है ठीक है अब इसके बाद एक गृण कैंडल बन जाता है ठीक है तो यह चेंजर होता है अगर यह सप्रपए लेवल पे आपको मिल जाता है यह थोड़ा ऊपर भी मिल जाता है तो जाता है यह क Cantude करता है और उसको ऊपर की तरफ ले जाता है यह एक एगजेंबुठ चार्ट यहां पर हमें एक morning star मिला और इसके बाद इसने market को ऊपर की तरफ ले कर गिया है ठीक है तो इस तरीके से भी हम जो है market में एंटी ले सकते हैं कि हमने candles को note करना होता है थ्री वाइट सोल्जर्स थ्री वाइट सोल्जर्स यहनिके अब आप देखें market का ट्रेंड डाउन था बिल्कुल डाउन फॉल पर मार्किट घिर गई है ठीक है उसके बाद जो केंडल बनी जो है हमारे पास confirmation आई ग्रीन की उसके बाद हमने buy long लगा दी कि हमें confirm है कि market जो है bullish share market उपर की तरफ जाने वाली है उसके बाद क्या होता है यह market यहां तक है सही है और आगे भी उपर ही गई होगी जब तक इसको पिन बार या वहां से resistance जो है इसको गिराती नहीं है या उसको वहां से reject होता है तब तक market जो है support level से उपर जाएगी या अगर यह mid में होगा य three white soldiers अब हम बात करेंगे bearish candlesticks जो होते हैं a bearish engulfing pattern is a technical chart pattern that signal lower prices to come the pattern consists of an up white or green candlesticks followed by a large down black or red candlesticks that eclipses or engulfs the smaller up candle ठीक है अब bearish candle क्या करता है bearish candle जो है वो इनके seller जो है जो इनके जब market में seller ज्यादा होते हैं इसी coin पे तो क्या होता है कि market जो है bullish से फॉरण bearish आ जाती है अभी देखें open price level देख लेए अब ठीक है यहां तक open price यह green की है कहा close हुआ यहां पर हुआ यहां तक इनके market ने हम में यह दिखाए कि bullish चल रही है फिर उसके बाद यह red जो है यह market उपर तक गई यहां इस लेवल तक है लेकिन वापिस ठीक है वापिस गिरा दी बेरिश केंडल ओपन एट और अबव दा प्रीवियस केंडल और केंडल को जो है इस से यह इस लेवल पर यह जो है ओपिन हो होगा सब्सक्राइब तो इस तरीके से हमें पता चला कि मार्किट ने अपना जो है चेंज कर दिया अब मार्किट जो है नीचे की तरफ जा रही है हेंगिंग मैन अगर हेंगिंग मैन आपको जब यह आप सपोर्ट लेवल रिजिस्टन्स लेवल पर होते हो ठीक है जहने कि जब मार्किट काफी उपर होती है और आपने एक चीज़ खरीदी है इस लेवल पर आपने खरीदी है इस लेवल पर इसकेबाद ये आपको मिलता है ठीक है ये हम इसको कैसे हमें पता होगा कि Each क्या होता है थिक है थिक है और यह नीचे जो है कितनी लंबी है अब जब यह हम देख लेंगे हमें पता चल जाएगा चोटी सी है बहुत चोटी और नीचे की विक बहुत लंबी है है और बोडी जो है उपर की तरफ चोटी सी बनी हुई तो यह क्या होता हिए यह हेंगिंग मैन जो है यह मारकें को यहाँ के कंफर्मेशन होती है कि यहaş है अब नीचे की तरफ जाने वाले दूह है अगर आप यह देखें शूटिंग स्टार होता है इसके नीचे विक जो है वो नहीं होती ठीक है यहां से उपर गए लेकिन वापिस जो है इदर यहां के आके close होगी यह इसकी body बन गए ठीक है विक उपर से काफी लंबी है अब उसके बाद क्या confirmation है हमारे पास के market जो है नीचे की तरफ ही आएगी तो हमने क्या करना है यहां से सेल जो है सेल और कर देना अपना फिर बाए कहां से करना बाए नीचे से जब मार्किट बुलिश हो जाएगी उसके बाद जो है हमने बाए कर देना है तो यह कहते हैं इसको shooting star evening star evening star जो है वो भी यहनिके market को change करता है अब उसमें क्या सब्सक्राइब मुषार 000 म सब्सक्राइब सब्सक्राइब होता है कि मार्किट जो है espect заключ के बाद देखना है कि उपर फूर बुलिश केंडल बनी है फिक पर सब्सक्राइब में आप देखे हैं इसको reference भी छोटी है ठीक है और इसको जब यह बन जाती है और इसके बाद जो है अगर बनती है तो यह भी एक confirmation होती है कि अब जो मार्किट है वो बीरिश हो जाएगी मार्किट जो है गिड़ जाएगी उसके बाद आप देखें नीचे से मौर्निंग स्टार जब बनेगा तो यहां से मार्किट जो है ओल्मोस्ट वापिस जो है उपर की तरफ चलना शुरू हो जाएगी तो अगर यह चीज़ हम यहां बाई कर लेते हैं ऊपर आए हमारे पास यह इवनिंग स्टार आता है यहां पर हमने सेल कर देना है हमने निकल ज चली जाएगी 3 प्लैक प्लाड्स ऑड्ल क्या होते हैं कि देखिए अब थ्री रेड्ड यहपी ब्लैक रो découv में नहीं आ । इनकी बॉड़ी इतनी नहीं है अब यह देखिए यह यह दो दो ठीक है लेकिन इनकी देखिए यह बिलकुल रेजिस्ट्स हूने वाली है और मार्किट यह वापस नीचे की तरफ जाने वाली यह Dark Cloud Cover Dark Cloud Cover Pattern Trend Reversal pattern होता है effective if found during uptrend मतलब अगर अगर अप-tritals में आपको मिलता है तो वहाँ पर आपने निकल जाना है क्यों क्यूए वहाँ से Markit का Trend Change होने वाली है वहाँ से Market जो है नीचे की तरफ आएगी अब इसको हम कैसे देख सकते हैं देखिए ग्रीन केंडल बनी भीया यहां पर देख सक्ते ऐं ग्रीन कैंडल बनीब उसके बाद रेड बनने के बाद यहां से हम कांफरम होगे आगर वह जातास है एंजे यहां चारट और ऊसके बाद हमने ना इस को यह बोशेल कर यहां राइगे लिए क्योंकि आप हूँ इसके ओपको नीचे मिल रहा है तो वहां से चेंज करेगा अगर वो आपको आपको उपर की तो मतलब वह से वो ट्रेंट करेगा नीचे की तरफ आएगा देखें यह हमें नीचे डौजी मिला इसने क्या किया मार्कट को उपर ले गया है फिर इस लेवल पर ठीक है यह जो लेवल है यहां पर मार्किट फिर हमें डौजी जो कैंडल है वह साइन हमें दिखा है यहां से मार्किट वापिस उपर की तरफ चलिए यह जो डॉजी है वो दिखने में सेम ऐसे होते हैं आप जब चार्ट देखेंगे चार्ट में यह चीज़े आपको नज़र आएंगी और बहुत हेल्प करेंगी स्पिनिंग टॉप स्पिनिंग टॉप क्या होता है बुलिश स्पिनिंग टॉप क्या होता है और बेरिश देखें विक बहुत बड़ी है ठीक है बुलिश की और यह ग्रीन कलर में होता है और नीचे से बीस की विक जो है बड़ी होती है यह ओपिन है यह क्लोज यह हमारे पास है bullish spinning top बेरिश spinning top क्या होता है कि यह open जो है यहां से हुआ ठीक है यह इसकी body है open यहां से हुआ close इधर हो गया ना नीचे गया ना उपर गया ठीक है बीच में ही यह रोग गया मतलब buyer and seller जो है दोनों almost जो है काफी यह नहीं के अच्छे जा रहे हैं अगर यह हमें मिलता है सपोर्ट लेवल पर ठीक है बुलिश spinning जो टॉप है अगर यह हमें सपोर्ट लेवल पर मिलेगा यह वाला तो हम अब यहां से हमें क्या साइन मिल रहा है कि मार्किट उपर जाने वाली है अगर यह हमें resistance पर मिल रहा है या मिड में मिल रहा है 70 पर संट एरिया या सिक्स्ति एफोर्टी पर संट एरिया वहां पर हमें मिल रहा है तो मतलब वहां से मार्किट जो है नीचे की तरफ आएगी तो अगर आप गाषव से देखें तो यह बिल्कुल से में ऐसे ही जो है तो ये में पास से हैंदिन सब्सक्राइब आप लोग को संवांज। और जो चीज़ें आप लोग को समझ नहीं हैं तो वो आप मुझसे पूझ भी सकते हैं इस तरीके से हम जो है ट्रेडिंग वी उपर जाकर और अपना अनेल्सिस करके इन केंडल सिक्स को हम खुद भी जो हैं फाइंड आउट कर सकते हैं ठीक है अब इस कैंडल को देखें ठीक है यह जो है यह हमारे पास कौर सी कैंडल है अगर आप गौर से देखें यह भी मैं आपको दिखाता हूँ आप यहाँ पर किया है अब यहां से मैं आ पको दिखा रहा हूँ कर अगर यह हमें मिलता है कि काफी जो है मार्किट अब ट्रेंद पर है कि और यहां हमें यह मिला जैसी मिला आप नीचे की तरह आप यह T्रेंजर आता है थी कि अभी हमने बढ़ा था डौजी उसके हमने पड़ा किस तरीके से मार्किट जो है अगर इस अब देखें यह सपोर्ट लेवल है ठीक है अब कि यह यह जो है यह सपोर्ट लेवल है ठीक है और यहां पर अगर यह हमें मिल रहा है तो इसका मतलब है कि यह ट्रेंड को जो है चेंज कर देगा यह मार्कि ले ले और उस तरीके से आप जो है मार्दम केंडल जो हैं हमें क्या बतारे मार्किट पर किया मिल अब support पे मिला है तो यहां से मार्केट जो है उपर की तरफ चली गई है जहां तक आगई है इस तरीके से हमने यह सारी candle जो है यह fine कर लेनी है और उससे हमें क्या होता है काफी help हो जाती है market की movements को समझने में market की movements क्या चल रही है हम उसको अच्छे से समझ पाते हैं ठीक है तो उमीद करता हूँ आप लोग को समझ आगी होगी केंडल्स को हमने कैसे समझना है तो जो चीज़े आपको समझ नहीं आती या नहीं समझ आ रहे हैं वो आप मुझसे पूझ भी सकते हैं केंडल्स के हवाले से बाकी यह सारे केंडल्स जो है यह आपको अपने पास जहन में रखने याद रखने और इनके आप अपने पास screenshot लेकर रखना चाहा है Черफ Okay आ कि क्राफी चीजे रहें कि मांर्कीट की opening price क्या थी close price क्या थी मांर्केट बुलिश थी जो है बेरिश थी और मांस की सपोर पर अगर आपको कोई मिलता है मौर्निंग स्टार मिलता है तो वह आपको क्या बता रहा है ठीक है अगर हैंगिंग मैं मिलता है ठीक है आपको रिजिस्टंस पर मिल रहा है तो वह आप से क्या कह रहे हैं नहीं कि यह होती है जिससे हम समझ पाते हैं कि मार्किट के जो कैंडल स्टिक्स हैं यह हमें क्या कह रहे हैं ठीक है इस तरीके से हम इन कैंडल को फॉलो करके काफी जो है अपना प्रॉफिट जनलेट कर सकते और टाइम जो है उसको भी अपना सेव रख सकते हैं तो उम्मिद करते हूं आप लोगों समझ आ गई होगी और मैं आप इजाज़त चाहता हूं अलाहाफेज्ट